Hello friends, S Chand publication के YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आऊं दोस्तों verbal and non verbal reasoning की एक बहुत ही बेहतरीन किताब आप लोगों के लिए। दोस्तों उसका चैप्टर नंबर सेकंड है एनालॉगी, और एनालॉगी बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि इसके क्वेश्चंस अगर एसएससी का कोई भी एग्जाम ले लीजिए दोस्तों तो कम से कम तीन चार पांच क्वेश्चंस आपको प्री में मिलेंगे। तो इतना इंपॉर्टेंट चैप्टर है तो देर किस बात की है। चलिए मैं लिए चलता हूं दोस्तों चैप्टर के बारे में कुछ बताने के लिए। एनालॉगी का मतलब होता है कि अगर ये चीज इससे मिलती जुलती है, कोई सिमिलैरिटी नजर आती है तो किसकी किसके साथ आती है। इस तरह के क्वेश्चन में कुछ बेसिक चीजें आपको बता दूं, जैसे इसमें आप देख सकते हैं कंट्री और कैपिटल की एनालॉगी पूछते हैं आपसे, यानी अफगानिस्तान अगर काबुल की कैपिटल है, अफगानिस्तान की कैपिटल अगर काबुल है तो चाइना की कैपिटल बीजिंग है। उसी प्रकार से रशिया की मॉस्को है। इसके बाद दोस्तों स्टेट एंड कैपिटल, भारत के जितने राज्य हैं उनकी कैपिटल की बात होती है। तमिलनाडु की चेन्नई है, महाराष्ट्र की मुंबई है, आसाम की दिसपुर है। तो ये ऐसे समझिए कि अगर ये Reasoning का topic आपको करना है तो आपका जनरल अवेयरनेस भी अच्छा होना चाहिए, जनरल स्टडीज आपका स्ट्रांग होना चाहिए। अभी पता चलेगा थोड़ा इंग्लिश भी स्ट्रांग चाहिए। देखते हैं और किस प्रकार के आ सकते हैं। जैसे कंट्री की करेंसी, इंडिया की करेंसी रुपी है, जापान की येन है, यूएसए की डॉलर है। ठीक इसी प्रकार से बैरोमीटर का जो मेजरमेंट है वो प्रेशर के रूप में होता है, यानी प्रेशर उसकी यूनिट होती है। यूं समझ लीजिए प्रेशर को मेजर करने के लिए बैरोमीटर चाहिए और अर्थक्वेक को मेजर करने के लिए सीस्मोग्राफ चाहिए। मास को अगर आपको मेजर करना है, वे करना है तो आपको बैलेंस चाहिए। स्पीड को वे पता लगाना है तो ओडोमीटर चाहिए। इस तरीके से क्वांटिटी और उसकी यूनिट के क्वेश्चन बनते हैं। अगर आप बात करते हैं एनर्जी की यूनिट क्या है, जूल है। पावर की यूनिट क्या है, वॉट है। करंट की क्या है, एम्पियर है। कंडक्टिविटी की क्या है, मोह, आपको ध्यान होगा, जैसे रेजिस्टेंस की ओम होती है। इंडिविजुअल एंड ग्रुप, इसे हम अंग्रेजी में कलेक्टिव नाउन भी कहते हैं। जैसे सोल्जर्स की आर्मी बन जाती है, सेलर्स का क्रू बन जाता है, शीप का फ्लॉक बन जाता है, म्यूजिशियन का एक बैंड बन जाता है, रॉबर्स की गैंग बन जाती है, मैन बहुत सारे हों तो क्राउड बन जाता है। तो ये चीजें हमें ध्यान रखनी है। और अच्छी बात, मजे की बात दोस्तों, इस किताब के इस चैप्टर के स्टार्टिंग में सब कुछ दे रखा है, तो बहुत सारा जनरल नॉलेज भी इससे इंप्रूव हो जाता है। और देखते हैं दोस्तों किस प्रकार के रहेंगे। जैसे एनिमल और उसके यंग वंस, यानी काऊ का बछड़ा होता है काफ, शीप का होता है लैम्ब, इंसेक्ट का लार्वा।
इसी प्रकार से मेल और फीमेल, पुरुष और स्त्रीलिंग और पुल्लिंग जिसको आप कहते हैं, जैसे ब्रदर और सिस्टर, कोल्ट का फिली, बुलॉक का हीफर, विजार्ड का विच, लॉर्ड का लेडी, कॉक का हैन, मुर्गा और मुर्गी। एनिमल्स और उनके मूवमेंट, यानी कि जो एनिमल्स हैं वो कैसे चलते हैं, उनके चलने से किस प्रकार की आवाज आती है। जैसे एलिफेंट का मूवमेंट है उसको एम्बल कहते हैं, डक जो है वो वैडल करती है, कॉक जो है वो स्ट्रट करता है, माउस को स्कैम्पर कहते हैं। तो ये वर्ड्स अगर नहीं पढ़े हैं, अभी किताब देखिएगा, सारे वर्ड्स दे रखे हैं आपको, थोड़ा थोड़ा डिक्शनरी में सर्च कर लीजिएगा। चलिए और देखते हैं साहब। लायन एक्चुअली आवाज करता है रोर की, डंकी आवाज करता है ब्रे की, कैट मियाओ करती है आपको पता होगा, आउल हूट करता है, मंकी गिबर करता है। तो ये वर्ड्स हमें ध्यान होने चाहिए। इंडिविजुअल एंड क्लास, यानी lizard is a type of reptile, man is a mammal, ostrich is a bird, snake is a reptile, cup is a part of, is a type of crockery, shirt is a part of a type of garment. Individual and dwelling place, वो रहते कहाँ हैं, उनके घर को क्या कहा जाता है। जैसे डॉग के घर को कैनल कहा जाता है, ईगल के घर को आयरी कहा जाता है, एस्किमो आपको ध्यान होगा इग्लू में रहते हैं, माउस होल में रहते हैं बिल बना के, जिप्सी कैरवान में रहते हैं, लुनाटिक असाइलम में रहते हैं, आउल बान में रहता है। तो ये आपको पता होना चाहिए। अच्छा, इसी तरीके से उनको रखा कहाँ जाता है, एक तो उनका घर होता है, एक उनको प्लेस कहाँ कहा जाता है, रखा कहाँ जाता है। जैसे कार को कहाँ रखोगे आप, गैरेज में रखोगे। एनिमल्स को कहाँ रखोगे आप, जू में रखोगे। बीज के लिए एपियरी आता है, क्लोथ्स के लिए वार्डरोब आता है, बर्ड्स के लिए एवियरी आता है, फिश के लिए एक्वेरियम आता है। ये हम लोग रखते हैं, उस प्लेस की बात हो रही है। इस तरह से games and place of playing, game आप खेलोगे कहाँ, आपको पता है बैडमिंटन कहाँ खेलते हैं, कोर्ट में खेलते हैं। बॉक्सिंग कहाँ करते हो, रिंग में करते हो। स्केटिंग कहाँ करते हो, रिंक में करते हो, याद रखना ये। एक्सरसाइज कहाँ होती है, जिम्नेजियम में। रेसलिंग के लिए वर्ड होता है अरीना। वर्कर और टूल, कौन कौन सा, कौन व्यक्ति जो है कौन सा टूल यूज लेने वाला है। एग्जाम्पल के तौर पे कारपेंटर आरी चलाता है ना, सॉ उसे कहते हैं। डॉक्टर के कान में लगाता है स्टेथोस्कोप। शेफ बिना नाइफ के क्या करेगा बताओ। फार्मर प्लॉ का प्रयोग करता है, हल चलाता है भाई। टेलर के पास नीडल होती है। वुड कटर एक्स यानी कुल्हाड़ी की बात करता है। टूल एंड एक्शन, अब आपने देखा कि कौन व्यक्ति कौन सा टूल चलाएगा, वो टूल करेगा क्या। जैसे नीडल स्यू करेगी, बाइनोक्यूलर्स आपको पता है व्यू करेंगे, ऑगर बोर करेगा, गन शूट करेगी, स्पेड से आप क्या करोगे, डिग करोगे, पेन से आप क्या करोगे, राइट करोगे, एक्स से ग्राइंड करोगे। सो ये हमें पता होना चाहिए कि कौन सा टूल क्या काम आ रहा है, कौन व्यक्ति कहाँ काम करता है। जैसे फार्मर कहाँ काम करता है, फील्ड में, डॉक्टर कहाँ काम करता है, हॉस्पिटल में, पेंटर कहाँ पेंट करता है, गैलरी में, वेटर कहाँ होता है, रेस्टोरेंट में, ग्रोसर शॉप में, मैकेनिक गैरेज में। मेसन क्या बनाता है, प्रोडक्ट, वॉल। आपको ध्यान होगा मेसन यानी जो कारीगर होता है, जो मजदूर होता है वो। जैसे एडिटर क्या बनाता है, न्यूज़पेपर तैयार करता है। फार्मर क्या तैयार करता है, क्रॉप तैयार करता है। प्रोड्यूसर एक फिल्म को तैयार करता है। ऑथर एक बुक को तैयार करता है। पोएट एक पोएम को तैयार करता है। टीचर एक्चुअली आपको एजुकेशन देता है। चलिए साहब, रॉ मटेरियल और उसका प्रोडक्ट, जैसे ग्लास से बनता है आपका प्रिज्म, मिल्क से बनता है आपका बटर, लेदर अगर मटेरियल होगा तो बनेगा शूज, वुड से बनता है फर्नीचर, वूल से आपका पुलोवर बनता है, जूट से आपका सैक यानी बोरा बनता है, शुगर केन से आपकी जैगरी यानी कि गुड़ बनती है, गुड़ बनता है। पार्ट एंड होल, छोटा सा पार्ट उसका और होल यानी complete. Nib is a part of pen, lead is a part of pencil, room is a part of house, pedal is a part of bicycle, blade is a part of fan. चलिए, पेयर रिलेशनशिप। पेयर रिलेशनशिप मतलब शूज का जैसा क्या होता है, सॉक्स, भाई जूता, जूता मोजा तो एक साथ पहनोगे आप, शर्ट के साथ क्या पहनोगे, ट्राउजर्स पहनोगे, चेयर होगी तो टेबल भी होगी, पेंसिल होगी तो इरेजर भी होगी, लॉक होगी तो उसका की भी होगी। स्टडी एंड टॉपिक्स, आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सी चीज की स्टडी को क्या कहते हैं हम लोग। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं बर्ड्स की स्टडी को क्या कहते हैं, ऑर्निथोलॉजी। डिजीज की स्टडी को क्या कहते हैं, पैथोलॉजी। फ्यूचर की स्टडी को ले एस्ट्रोलॉजी, सॉइल के लिए पेडोलॉजी, मून के लिए सेलेनोग्राफी, आर्टिफैक्ट्स के लिए आर्कियोलॉजी, इसी तरह से एम्फीबियंस के लिए हर्पेटोलॉजी। वर्ड और उसकी इंटेंसिटी, यानी कई बार क्या होता है कि एक वर्ड है और उसको और ज्यादा इंटेंसिफाई करके कहा गया है। जैसे एंगर से भी बड़ा इंटेंसिफाई वर्ड क्या है, रेज। विश इच्छा, डिजायर तीव्र इच्छा, फेमस है उससे भी बड़ी बात रिनाउंड है, टच करना और उससे ज्यादा इंटेंसिटी हो तो पुश करना, क्वेरल यानी छोटा मोटा झगड़ा, वॉर यानी लड़ाई हो जाए, एरर यानी छोटी सी गलती, ब्लंडर बहुत बड़ी गलती।
वर्ड और उसके सिनोनिम वो कहाँ रहते हैं, मतलब वो उसके सिनोनिम का मतलब है समानार्थी यानी पर्यायवाची शब्द। अबोर्ड यानी वहां रहते हैं, ड्वेलिंग। ब्लेंड करने को क्या कहते हैं? मिक्स करना कहते हैं। सेडेट भी शांत करना, काम भी शांत करना। फियर्स भी हिंसक और वायलेंट भी हिंसक। ब्रिम यानी किनारा, एज यानी किराना। फैलेसी और इल्यूजन दोनों का मतलब है भ्रम। डर्थ यानी कमी, स्कैरसिटी यानी कमी। एंटोनिम भी आ जाते हैं एग्जाम में। अटैक करना उसका उल्टा होता है डिफेंड करना। शैलो यानी उथला, डीप यानी गहरा। वर्स्ट यानी सबसे खराब, बेस्ट यानी सबसे अच्छा। एक्सपैंड यानी बढ़ाना, कंडेंस यानी कम कर देना। पीस यानी शांति, केओस यानी शोर शराबा। क्रिएट करना उसका उल्टा डिस्ट्रॉय करना। चलिए तो यहां हम देखते हैं कि एग्जाम के लिए एक्सरसाइज सेकंड ए में देखते हैं दोस्तों, कुछ क्वेश्चंस की बात करते हैं। फियर और फियर से क्या होता है? थ्रेट, यानी फियर यानी डर और उससे भयभीत हो जाते हैं आप लोग। सो एंगर, एंगर से क्या हो जाते हैं दोस्तों? प्रोवोकेशन। प्रोवोकेशन का मतलब उकसाना। अगर बहुत ज्यादा गुस्सा आएगा तो आप उक, उकसा दिए जाओगे, मतलब और कुछ कार्य कर दोगे, गलत कार्य कर दोगे। सो फियर से थ्रेट होता है, एंगर से प्रोवोकेशन होता है। Answer is C. Election में मैनिफेस्टो काम आता है, मीटिंग में क्या होता है? मीटिंग में उसका एजेंडा होता है। मैनिफेस्टो का मतलब तो पता ही होगा आप लोगों को, घोषणा पत्र। चलिए एक्सरसाइज सेकंड बी में देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टेन देखिएगा। प्रोफेसर क्या करता है? लेक्चर प्रोवाइड करता है। सो डॉक्टर हॉस्पिटल थोड़ी प्रोवाइड करता है, बीमारी थोड़ी देता है। हाँ, वो एक मेडिसिन प्रोवाइड करता है, वो पेशेंट प्रोवाइड नहीं करता है। नाइटेंगेल आपको पता होना चाहिए दोस्तों, नाइटेंगेल एक चिड़िया का नाम है, एक पक्षी का नाम है, और उसकी आवाज को क्या कहते हैं? वार्बल। तो फिर फ्रॉग की आवाज को क्या बोलते हैं? क्रोक। साउंड आपको ध्यान होना चाहिए। सेकंड सी एक्सरसाइज देखते हैं दोस्तों। नेल्स का पेयर, नेल्स क्या होता है दोस्तों? नेल्स आपके होते हैं नाखून, और नाखून को तराशने को कहते हैं, उसको शेप देने को कहते हैं पेयर। सो नाखून को तराशना यानी कि उसको शेप देने को कहते हैं पेयर। ठीक उसी प्रकार से मुस्टैच यानी मूछें, मूछें को कट करने को शेप नहीं देना कहते। शेव तो बिल्कुल ही खत्म कर देना, ब्लो तो हवा मार देना, क्लिप करना, क्लिप यानी उसको एक अच्छा शेप दे देना। सो मुस्टैच यानी मूछों को शेप देने के लिए क्लिप और नाखूनों को शेप देने के लिए पेयर। ये वर्ड्स हमें ध्यान होने चाहिए।
ये एक अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, हार्ट का है पेरिकार्डियम तो ब्रेन का क्या है दोस्तों? एक्चुअली हार्ट यानी दिल, दिल में जो बोनी पार्ट होता है, what is bony part? Bony part मतलब जो बोन वाला पार्ट होता है, जो हड्डी वाला पार्ट होता है, उसे कहते हैं पेरिकार्डियम। सो ब्रेन, देखो skull is not part of brain, bony part of brain is known as cranium. Cranium, ये देखिए जीके भी हो गया आपका और साथ में Reasoning भी हो गया, आपको पता होना चाहिए। बोन्स तो बोन्स ही होती हैं, हेड हमारा दिमाग सिर होता है, और स्कल एक्चुअली दिमाग के अंदर का पार्ट है, मतलब उसको वो बेस देता है, लेकिन जो ब्रेन के अंदर आपका पार्ट होता है बोनी, उसे कहते हैं क्रैनियम। चलिए सेकेंड डी एक्सरसाइज की बात करते हैं दोस्तों। हर एक्सरसाइज में से दो क्वेश्चन मैं करवा रहा हूं जिससे कि आपको अच्छी प्रैक्टिस मिल जाए। इकोलॉजी दोस्तों, ecology is related to environment, यानी एनवायरनमेंट की अगर स्टडी करनी है तो इकोलॉजी पे। हिस्टोलॉजी दोस्तों, हिस्टोलॉजी का ध्यान रखना, हिस्ट्री से कोई लेना देना नहीं है। हिस्टोलॉजी इज बेसिकली टिश्यूज, आपके जो बॉडी टिश्यूज होते हैं उस टिश्यूज की स्टडी करने को हिस्टोलॉजी कहते हैं। सो हिस्ट्री तो खुद ही अपने आप में एक सब्जेक्ट है भाई, हिस्टोलॉजी हिस्ट्री से मत जोड़ देना एग्जाम में। Blood is related to circulation. Blood actually किस काम आता है दोस्तों? सर्कुलेशन के काम आता है। सर्कुलेशन का मतलब आपके अंदर अगर ऑक्सीजन सर्कुलेट हो रही है तो वो किसके माध्यम से हो रही है दोस्तों? ब्लड के लिए। आपके अंदर अगर ब्लड शुगर है तो वो शुगर ब्लड के माध्यम से जा रही है। अगर आपको कोई मेडिसिन लेनी है, कुछ मेडिसिन ब्लड के माध्यम से पूरे बॉडी में पहुंच जाती है। ठीक उसी प्रकार से हार्मोन्स का एक्सक्रीशन होता है, लेकिन हार्मोन्स क्या काम आते हैं? हार्मोन्स कोऑर्डिनेशन के काम आता है, ब्लड सर्कुलेशन के काम आता है। एक्सरसाइज सेकंड ई की बात करते हैं दोस्तों। इंस्टीट्यूट और एकेडमी, ये दोनों के दोनों क्या हैं? सिनोनिम्स हैं। ठीक उसी प्रकार से डिक्री, आपको पता होना चाहिए डिक्री किसे कहते हैं दोस्तों। डिक्री कहते हैं हम, यूं समझिए, डिक्री होता है आपका कोई कोर्ट जब ऑर्डर देता है उसे डिक्री कहा जाता है। तो ठीक उसी प्रकार से डिक्री को सिनोनिम होता है मैंडेट। अगर कोर्ट ने कोई जजमेंट दिया है, जज नहीं जजमेंट दिया है, उसे मैंडेट कहते हैं। सो क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर डी हो गया। डोर से आवाज आती है बैंग करके, तो आप सोचिए चेन से कैसी आवाज आती है, क्लैंक। तो चेन की आवाज को क्लैंक कहते हैं, डोर की आवाज को बैंग कहते हैं। एक्सरसाइज टू एफ की बात करते हैं दोस्तों। चपाती को आप कुक करते हैं तो बताइए मीट को क्या करते हैं? मीट को हम रोस्ट करते हैं। चॉपर से मीट को हम कट करते हैं। स्नैपर आपने देखा होगा, स्नैपर क्या होता है दोस्तों? स्नैपर आपने कभी देखा हो तो जो नट्स को क्रैक करने का एक जो सरोता वर्ड सुना होगा, सरोता। सो नट्स को क्रैक करने के लिए स्नैपर है और मीट को कट करने के लिए चॉपर है। तो ये सिनोन, हमको ये चीजों के बारे में ध्यान होना। मैंने चैप्टर जब शुरू किया था तब ये जरूर बताया था कि आपको चीजों के बारे में आइडिया होना चाहिए। मैं आपको बेसिक बेसिक चीजें कवर करवा रहा हूं। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, एक्सरसाइज टू जी की बात करते हैं। मैड यानी पागल और इंसेन यानी बड़ा पागल, यानी मैड की इंटेंसिटी को बढ़ा दिया तो रेड की इंटेंसिटी को पिंक थोड़ी कर देंगे। और ये तो बिल्कुल उल्टे हैं, ब्रेव का मतलब होता है बहादुर और टिमिड का मतलब होता है कमजोर या फिर डरपोक। हेल्दी को फैट नहीं कहते, लेकिन स्लिम को थिन कह सकते हैं। भाई स्लिम यानी पतला है और थिन यानी बहुत पतला है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी। जियोलॉजी दोस्तों, जियोलॉजी एक्चुअली क्या है? अर्थ की स्टडी है। आर्किटेक्ट तो बिल्डिंग की स्टडी नहीं है, एक्वेरियम फिश की स्टडी नहीं है, बायोलॉजी साइंस की स्टडी नहीं है। हाँ, आर्कियोलॉजी है वो आर्टिफैक्ट्स की स्टडी है। आर्टिफैक्ट्स यानी जो बहुत सारे बिल्डिंग्स और आदि बहुत सारे पुराने बने रहते हैं, उन चीजों की स्टडी को कहते हैं हम आर्कियोलॉजी, पुरातत्व विभाग जिसे आप कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सेकंड एच की बात करते हैं। देखिएगा आपको इसके जैसा पेयर निकालना है। लार्ज और लार्ज से भी बड़ा अगर विशाल कहें तो एनॉर्मस। अब बिग से बड़ा स्मॉल तो होगा नहीं, लेस से बड़ा ग्रेटर होगा नहीं, रीगल और रॉयल तो चीजें ही अलग है। प्लम्प यानी थुलथुला, फैट यानी मोटा, यानी फ्लैट का इंटेंसिटी बढ़ा दिया, यानी कि क्वेश्चन नंबर छह का बी हो जाएगा। Egg is a constitute of omelette. Omelette बनेगा किससे? एग से बनेगा। क्या रिवर डैम से बनेगी? नहीं साहब। क्लासरूम के अंदर इंडिविजुअल स्टूडेंट्स होते हैं तो इनकी इंडिविजुअलिटी अलग-अलग रहती है। स्टूडेंट को कम ज्यादा कर सकते हो, ऑमलेट से एग को कम ज्यादा कर सकते हो? नहीं कर सकते। सैलेड से ओनियन को कम ज्यादा कर सकते हैं, लेकिन ऑमलेट से एग को नहीं अलग कर सकते, तो इनका मतलब ही नहीं है। हमें तो ये देखना है पॉटरी क्ले, क्ले से पॉटरी बनेगी और उसको क्ले को आप अलग भी नहीं कर पाओगे। सो इसका आंसर क्या हो जाएगा? थर्टी फाइव का सी हो जाएगा। टू आई नाइन्थ एक्सरसाइज आ चुकी है दोस्तों। अगर एबिलिटी है तो अपॉइंटमेंट है, यानी अपॉइंटमेंट का बेसिस क्या है? एबिलिटी बहुत सारे लोगों के पास है, लेकिन उस एबिलिटी में जज करके आपको अपॉइंटमेंट दिया जाता है। अब जरा देखिए, पनिशमेंट में जज करके ट्रांसफर दिया जाता है क्या? नहीं दिया जाता। मनी को जज करके बिजनेस दिया जाता है, बोलने में अजीब सा लग रहा है। सक्सेस को जज करके एग्जामिनेशन दिया जाता है, ये अजीब लग रहा है। हाँ, मैरिट को जज करके प्रमोशन दिया जाता है, ये बिल्कुल सही है। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों।
ये क्वेश्चन आ चुका है बीबीएस 2004 में। Botany is study of plants, तो बताइए इनमें से कौन सा होगा? आपको पता होना चाहिए entomology is study of insects. So question number 41 का क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन करते हैं दोस्तों। टू जे आ चुका है, टेंथ एक्सरसाइज है सेकंड चैप्टर की आपके Reasoning के बुक की। इंद्र, भगवान इंद्र जो हैं रेनफॉल के देवता कहलाते हैं, गॉड ऑफ रेनफॉल कहलाते हैं। शिव को क्रिएशन नहीं डिस्ट्रॉय का बोलते हैं, आपको ध्यान होगा। शेक्सपियर को तो भगवान ही ना बोलो, और वीनस तो लव के गॉड हैं। हाँ, वीनस भी लव के गॉड हैं और क्यूपिड भी लव के गॉड हैं। सो 10 का क्या हो जाएगा? सी। आपने सुना होगा इसके बारे में। Jupiter is a planet and sparrow is a bird, Yamuna is a river, Everest is a peak, Chilka is a lake, तो, तो सारे ही आंसर हो जाएंगे। हाँ, ये जरूर है Jupiter is the largest planet. क्या स्पैरो लार्जेस्ट बर्ड है? बिल्कुल नहीं। यमुना लार्जेस्ट रिवर है? बिल्कुल नहीं। चिल्का ला, लार्जेस्ट लेक है वर्ल्ड की? बिल्कुल भी नहीं। हाँ, एवरेस्ट जो है हाईएस्ट पीक है। सो 48 का क्या हो जाएगा? डी फॉर दिल्ली। आ जाते दोस्तों सेकंड के के में। यहाँ कुछ अलग टाइप से क्वेश्चन है, वो हमें ध्यान रखना है। आपको ये समझना पड़ेगा क्वेश्चन कैसे हैं दोस्तों। देखिएगा, आपको अब दो शब्द का प्रयोग करना है। इनर्ट का किसी प्रकार से जिस प्रकार से वर्ड होता है वैसा ही एक्टिव के साथ हो। तो इनर्ट और एक्टिव इन दोनों को देखते हुए ऐसा लगता है कि इनर्ट और स्टैटिक ये दोनों ही चीजें रुकी हुई सी हैं। एक्टिव और डायनामिक, तो मुझे लगता है बी इधर से ले लूं, इधर से वन ले लूं, जरा वन बी है कभी आंसर। ये देखिए साहब वन बी, आपको समझ में आना चाहिए। स्टैटिक और इनर्ट ये दोनों एक दूसरे के सिनोनिम हो गए, एक्टिव और डायनामिक ये दोनों एक दूसरे के सिनोनिम हो गए। तो इसका आंसर क्या हो गया? सिक्स का ए आ गया। आम, शायद आपको समझ आ ही जाएगा। आ, इसको देखिएगा, पपी जो है ना वो डॉग का बच्चा है, लैम्ब जो है वो गोट का बच्चा है, और इसके अलावा कुछ है नहीं। सो 35 का आंसर हो जाएगा हमारे पास two A, that is first वाला। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, टू एल पे आ चुके हैं हम लोग। क्लच, ब्रेक और हॉर्न, ये तीनों चीजें किस चीज में मिलेंगी आपको? सीधी सी बात है, कार में मिलेंगी आपको। Which of the following is same as ode, ballad, lyric? ये आपको पता होना चाहिए, सब पोएम्स के टाइप हैं, अलग-अलग प्रकार की पोएम्स हैं, और सोनेट भी एक टाइप ऑफ पोएम है, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा 41 का सी।
चलिए अब आपको देखना है कि लव, रेस्पेक्ट और सिंपैथी ये तीनों एक दूसरे के साथ किस रूप में कनेक्टेड हैं, इन तीनों के बीच में कॉमन कौन सा पोर्शन है। तो आपको पता होगा फीलिंग्स, रेस्पेक्ट कोई फीलिंग्स नहीं है, दे कैन नॉट बी डिस्प्लेड। आप ये बताइए उनको डिस्प्ले नहीं कर सकते आप, ये अंदर से आने वाली बात है। लव, दिस कैन नॉट, रेस्पेक्ट और sympathy they can not be displayed. Petrol, phosphorus और कुकिंग गैस, वैसे कुकिंग गैस और पेट्रोल तो कॉमनली आपको पता है, फॉस्फोरस भी होता है, और ये सारे के सारे क्या हैं, देखो फॉस्फोरस फ्यूल तो नहीं होगा, लेकिन जो माचिस जलाते हैं माचिस, उसमें फॉस्फोरस का प्रयोग होता है। दे आर हाईली इन्फ्लेमेबल, बिल्कुल ज्वलनशील होते हैं, जल जाते हैं बात पे, है कि नहीं। चलिए साहब अगली एक्सरसाइज करते हैं टू एन। डॉग और स्क्वेरल, आप देखिएगा दोनों के टेल होती है। हमें ऐसा कोई पेयर ढूंढना है, ऐसा कोई ग्रुप ढूंढना है जिसमें इस तरह का कनेक्शन आ रहा हो। डॉग प्लस स्क्वेरल दोनों के टेल है, कॉटेज और हट दोनों के पैलेस है, फिश और क्रोकोडाइल दोनों वाटर में है, बट दोनों के वाटर ऐसा तो नहीं बोल सकते। ऑक्स और हॉर्स, हॉर्स के तो हॉर्न ही नहीं, हॉर्न यानी सिर सींग नहीं होते। ट्रक और स्कूटर दोनों के गियर होते हैं, ये बिल्कुल सही है, सेम कनेक्शन है। जैसे डॉग और स्क्वेलर यानी गिलहरी दोनों के टेल होती है, ट्रक और स्कूटर दोनों के गियर्स होते हैं। मॉर्निंग के बाद इवनिंग और इवनिंग के बाद डस्क होता है। ठीक उसी प्रकार से ट्रायंगल के बाद नहीं, हैप्पी के बाद गे नहीं, समर के बाद विंटर और विंटर के बाद ऑटम होता है, यानी 23 का क्या हो जाएगा, सी फॉर कैट हो जाएगा। चलिए साहब टू ओ। अब आ जाते हैं कुछ नंबर पे। दोस्तों नंबर के क्वेश्चंस कैसे करने हैं, पिछली वाली एक्सरसाइज कह दें या यूं कह दें पिछला वाला चैप्टर अगर आपने पढ़ा था, वहां बहुत सारी चीजें हमने सिखाई थी और वही चीजें आगे बढ़ा रहे हैं, तो अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले वो वीडियो देख के आइए। चलिए हम बात करते हैं 121 दोस्तों 11 का स्क्वायर है और ये 12 खुद है, ये 5 का स्क्वायर है तो ये 6 खुद होना चाहिए। ये लीजिए साहब, आप समझे होंगे, ये 11 का स्क्वायर और ये 12, ये 5 का स्क्वायर और ये 6। चलिए साहब आ, देखो 1 प्लस 1 करूं तो होगा नहीं, 1 और 1 सेम है। एक ही चीज समझ में आ रही दोस्तों मुझे, 1 का स्क्वायर भी 1 होता है और 25 का स्क्वायर होता है आपका 625, तो इसका 14 का आंसर क्या हो जाएगा, डी फॉर दिल्ली। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पे। अगली एक्सरसाइज है आपकी टू पी।
इस तरह के क्वेश्चन कैसे करें। अगर आपको सीरीज याद है जो मैंने कंप्लीशन ऑफ सीरीज का चैप्टर पढ़ाया था, ठीक उसी प्रकार से चलेंगे हम, ध्यान से देखेंगे हम। दोस्तों ए में से एक कम हो गया जेड और एस में से एक बढ़ गया टी, टी में से एक कम हो गया एस और एन में से एक बढ़ गया ओ, यानी कि इधर minus one minus one plus one plus one. तो अब आपको देखना है एम, एम आता है एन से, सॉरी हमें उल्टा इधर देखना है ना, तो एम से माइनस वन करिए जरा, एल, तो ये तो खत्म हो गया, ये भी खत्म हो गया। अच्छा अब बचे क्या दोनों, ये दोनों ही बचे ना, ध्यान से देखेगा, एम से माइनस वन करके हो गया, इन दोनों को देखने की जरूरत नहीं क्योंकि टी टी दोनों में आ रहा है। बी से M N O B C, logic समझ आया कि नहीं? वापस देखेगा, ध्यान से देखेगा। मेरे को पहले वाले का माइनस वन देखना है, आखिरी वाले का प्लस वन देखना है। ध्यान समझिएगा, एम से पहले जे के एल एम, तो इसको तो कट कर देते हैं हम, सॉरी एन को कट कर देते हैं हम, एन को कट कर देते हैं। अच्छा उसके बाद हमें सिर्फ देखना था एस और यू, यू के लिए आर तो आएगा नहीं, इसको भी कट कर देते हैं अपन। अब इन दोनों में ही अपना आंसर घूम रहा है। आखिरी वाले में प्लस वन किया है, M N O A B C, C answer हो जाएगा इसका। ओके, इसको हम करने की कोशिश करते हैं। देखिएगा, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप ऐसा पाएंगे सी बी माइनस वन, ऐसे करते हैं T U R S K L, एक एक छोड़ के माइनस वन चल रहा है। तो अब मेरे को ई चाहिए, ई कहां से आता है जरा देखिएगा, आ, या यूं कह दूं पहला दूसरा तीसरा एक एक गैप है, एक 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 एक। एक्चुअली ई तो मैं चेक ही नहीं कर पाऊंगा, मैं अगर सिर्फ इनको देखता हूं, ध्यान से देखेगा, इनको देखता हूं, राइट। सी से जस्ट पहले आता है बी, तो ये तो मेरा कैंसिल हो गया क्योंकि यहां क्या आया है, ए आया है। G E F G H, F F चाहिए ना यहाँ पे, इसको भी छुट्टी करो, इसको भी छुट्टी करो, ये आंसर आ गया। भाई मुझे ऐसा अल्फाबेट चाहिए था, सी से बिल्कुल पहले वाला बी, जी से बिल्कुल वाला वाला F E F G H F आएगा जी। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर क्या हो जाता है? बी हो जाता है। तो दोस्तों इस प्रकार से इस तरीके के क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं जिसमें कुछ कोडिंग का पार्ट आ जाता है, कुछ मैथमेटिकल ऑपरेशंस आ जाते हैं और कुछ डायरेक्टली हमें जनरल नॉलेज या इंग्लिश के सिनोनिम एंटोनिम ध्यान होने चाहिए। बट ये सारे क्वेश्चन जो हैं आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी हैं, तो अभी के अभी बुक उठाइए और सारे क्वेश्चन कर डालिए। सबसे अच्छी बात क्या है इस किताब की, इसमें सारे के सारे सोल्यूशन दे रखे हैं, आंसर नहीं सोल्यूशन दे रखे हैं। तो आप कहीं अटक जाते हैं तो सोल्यूशन देखिए। चलिए यहां लेते हैं अलविदा, अगले वीडियो में मिलते हैं। Thank you and take care.